नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the Vinay Kumar show में। आज से हम लोग शुरू करने वाले हैं voice, अर्थात active voice से passive voice बनाना। तो आज के पहले वीडियो में हम लोग देखेंगे कि active voice होती क्या है, passive voice क्या होती है और उसका कौन-कौन सा हेल्पिंग वर्ब प्रयोग किया जाता है active voice से passive voice बनाते समय। अर्थात यहाँ पे पहले वीडियो में हम लोग passive voice का एक चार्ट देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, जो voice होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है active voice और दूसरा होता है passive voice. Active voice को कर्तृवाच्य बोलते हैं क्योंकि इसमें जो सब्जेक्ट होता है, जो कर्ता होता है, वह प्रधान होता है। इसमें सब्जेक्ट खुद कोई कार्य कर रहा होता है, इसलिए इसको बोला जाता है active voice. जैसे the cat kills the rat, इस सेंटेंस में जो कैट है चूहे को मारने का कार्य करती है, यानी कि कैट रैट को मारती है। तो रैट को मारने का काम कौन कर रहा है? कैट कर रहा है। यानी ये जो हमारा सब्जेक्ट है वह खुद कोई कार्य कर रहा है, इसलिए सेंटेंस हमारा कैसा हो गया, तो active voice का सेंटेंस हो गया। और वहीं ऑन द अदर हैंड यदि हम passive voice की बात करें तो passive voice वह voice होता है जिसमें सब्जेक्ट कोई कार्य नहीं करता बल्कि उस पर किसी कार्य का प्रभाव पड़ता है। देखिए, ध्यान दीजिएगा मैंने क्या कहा, passive voice में जो सब्जेक्ट होता है कोई कार्य नहीं करता बल्कि उस पर किसी कार्य का प्रभाव पड़ता है। इसमें जो ऑब्जेक्ट होता है, जो कर्म होता है, वह प्रधान होता है, इसलिए इसको कर्मवाच्य भी बोलते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर इसी active voice का यहाँ पर passive voice बनाया गया है और ये सेंटेंस कैसे बना, तो कह रहा है कि the rat is killed by the cat, अर्थात रैट को कैट के द्वारा मारा जाता है। इस सेंटेंस में हम क्या देखते हैं कि रैट कोई काम नहीं कर रहा है बल्कि उस पर किसी कार्य का प्रभाव पड़ रहा है। और कौन सा प्रभाव पड़ रहा है कि बिल्ली के द्वारा मारे जाने का प्रभाव पड़ रहा है, इसलिए यह जो सेंटेंस होगा वो हमारा passive voice का सेंटेंस है। देखिए, जो active voice का सब्जेक्ट होता है वो passive voice में आकर ऑब्जेक्ट बनता है और जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है वो passive voice में आकर सब्जेक्ट बनता है। ये था एक बेसिक सा नॉलेज active voice और passive voice के बारे में। अब चलते हैं हम passive voice के चार्ट की तरफ, अर्थात इसमें हम यह जानेंगे कि active voice से passive voice बनाते समय किन किन हेल्पिंग वर्ब्स का प्रयोग किया जाता है।
तो आप ये भी ध्यान रखिएगा कि active voice में कुल 12 टेंसेज होते हैं, लेकिन passive voice का कुल आठ टेंसेज होते हैं, अर्थात आठ टेंस की केवल passive voice बनाई जाती है। जैसे यहाँ पे हमने एक चार्ट बनाया हुआ है, आप लास्ट में आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। यहाँ पे प्रेजेंट इंडिफिनिट का हेल्पिंग वर्ब क्या होगा? Is M R. यानी जब आप active voice से passive voice बना रहे हैं तो passive voice में जो हेल्पिंग वर्ब हम प्रयोग करेंगे वो प्रेजेंट इंडिफिनिट में होगा is am are. Present continuous में is M R के साथ बीइंग लग जाएगा, यानी जैसा आप वर्ब का प्रयोग कर रहे हैं उसके साथ बीइंग जुड़ जाएगा। जैसे यदि हमें इज़ का प्रयोग करना हुआ तो उसके साथ बीइंग जुड़ेगा, is being या फिर एम बीइंग या फिर are being. जैसे ये सेंटेंस ऐसे कुछ होता कि the cat is killing the rat. अब यहाँ पे टेंस कौन सा है? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है। जब हम इसका passive voice बनाते तो कैसे होता? The rat is being killed by the cat. Okay, वहां पे हम क्या यूज कर रहे हैं? Is being. तो हर एक वर्ब के साथ यहाँ पे बीइंग भी ऐड हो जाएगा। वैसे ही प्रेजेंट परफेक्ट का जो हेल्पिंग वर्ब है वो हैज बीन और have been है, और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है passive voice में। पास्ट इंडिफिनिट का helping verb was were, past continuous का वाज वेयर के साथ बीइंग जुड़ जाएगा। जिस प्रकार से आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में is M R के साथ बीइंग जोड़ रहे थे, वैसे ही यहाँ पे भी आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस में वाज वेयर के साथ बीइंग जुड़ जाएगा। यदि आप वाज का प्रयोग कर रहे हैं तो उसके साथ बीइंग जुड़ेगा, यदि वेयर का प्रयोग कर रहे हैं तो बीइंग जुड़ेगा, यानी कि वाज बीइंग और वेयर बीइंग ऐसे होगा। इसके बाद पास्ट परफेक्ट का हो जाएगा हैड बीन, और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की टेंस नहीं बनती है, passive voice नहीं बनती है। फ्यूचर इंडिफिनिट का शैल बी will be हो जाएगा, और फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का passive voice नहीं बनता है। फ्यूचर परफेक्ट का shall have been will have been हो जाएगा, और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का passive voice नहीं बनती है। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए ये जो आपका passive voice का चार्ट है इसको ज़रूर आप ध्यान में रखिए, क्योंकि जब हम active voice से passive voice बनाएंगे तो इसी चार्ट के आधार पर हम लोग passive voice बनाएंगे। ओके, तो मिलते हैं passive voice के एक नए वीडियो में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए अपने दोस्त विनय को। नमस्कार।